हुआ हाई दर आम रिकिन मोधी वन सगेंड वेलकम इंग आल इन शुद अमें जानों चूँ फ्रेंड्स तम्हें स्क्रीन उपर एक सेंटेंस वांची शको चूँ अब फ्लेर फॉर सम्तिंग अनू अट शूद आए दाखला तरीक आपणामा कोई खास प्रकाणी टैलेंट हो अटो कोई बीजा नामा कोई खास प्रकाणी टैलेंट हो और टैलेंट विशेवाद कर भी होए तो तम्हें आउं कई शकोचो कि ही फ्लेर फॉर अइन्हों उदारण्यलेके एकजम्पल आपूचू। दाखला तरीके दात। I have a flair for painting. Ramesh has a flair for swimming. Meena has a flair for dancing. तो आना थी तम्हें तम्हें दम्हें आएंगलिष ने एक बन्हारे उंचाई आपी श्कोचू। आना सारी लेंग्वेजमा वर्न भी श्कोचू। जो आपने कोई ने हूँ के तमरू मुख सरस से तमरू मौडू सरस से तमरू डाचू के उचे तो और जो सरस से पनाखी वाक्य रसना अखो भाव बदले जाएजे तो एवी जरी इंग्लिश मापन तमें जो सारी वोकेबिलरी अने सारा सेंटेंस वापरी शको तो अखा वाक् जो जो एवी हैजे प्लेर फर सम्थिंग अतवा तो आईहां पलेर फर पेइंटिंग गाईस अफ यह नो जो सब्सक्रेब उन एप चनल येट च्कु आद प्लीज सब्सक्रेब माई चनल एटें धीड बैल इकन फर नोटिफ्यकिशन सेकंड सेंटेंस तुम्हें स्क्रीन पर वांची शको चो सिक एंड तायर्ड ओफ एनों अर्थ यो था है कंटाडी जवू अतों कंटाडी गयो चू फॉर एक्जांपल आपने घणी वकत जीवन मां आपनी आजू-बजूना वातावर मां जिमके फ्रेंड्स ना सिली क्वेस् तो आज प्रमाने तमें एक सारी लेंग्वेज मा इन्हें आंसर आप ही शको चाहता ने वर्ण भी शको चो इंग्लिश मा थर्ड सेंटेंस अत्वा वर्ड तमें स्क्रीन पर देखी शको चो जॉसल स्पैलिंग छे जे ओ एस टी लए पर एन्हों प्रनिंसियेशन थाए जॉसल एन्हों अर्थ थाए धक्का मुक्की करवी फॉर एक्जामपल मैं काले राते तमने बस्टेंट पर धक्का मुक्की करता जो यह हो थो तो इन्हों सेंटेंस आवरी ते बने आई सो यू जॉसलिंग अट बस्टेंट यस्टेड़े नाइट तो मैं समझें वह सुने जॉसल के बही आपने धक्का मुक्की माटे एक सारो वर्ड और एकज वर्ड यूज करवो हो हो है तो आएक परफेक्ट और करेक्ट वर्ड छे जे ओ एस टी एली जॉसल कर दो